एक तरफ जहां सरकार भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए मुहिम चला रही है, वहीं दूसरी ओर ताज नगरी आगरा में इस मुहिम का उल्टा असर दिखाई दे रहा है। दरअसल प्रवीण कुमार का आरोप है कि रोडवेज विभाग के आरएम नीरज सक्सेना ने नियमों को ताक पर रख फर्जी तरीके से 300 से ज्यादा चालक परिचालकों की विभाग में भर्ती करा दी। शिकायतकर्ता का कहना है कि उसने कई बार आईजीआरएस में शिकायत दर्ज कराने के बाद भी कोई कार्रवाई नहीं हुई है।
ये तत्कालीन क्षेत्रीय प्रबंधक श्री नीरज सक्सेना ने आगरा क्षेत्र में 300 से अधिक फर्जी पीआरटी परिचालकों की भर्ती की। इसमें डीओ पीआरटी बुलंदशहर और फर्रुखाबाद और इनकी तिगड़ी थी और मुख्य सूत्रधार इसके जो है श्री नीरज सक्सेना रहे, जिन्होंने सर्टिफिकेट बना बना के फर्जी और उनको घूसखोरी कर अपॉइंटमेंट किए गए। ये बात जांच में और जनसूचनाओं से सिद्ध हो चुका है, लेकिन एमडी और इसमें अब तक कोई भी कार्रवाई नहीं कर रहा है।
वहीं इस पर परिवहन मंत्री स्वतंत्र देव सिंह ने सवालों से बचते हुए अपराधियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की बात कही है।
यदि तनिक भी दोषी होगा तो आदमी मरेगा।
आठ सौ भर्तियाँ फर्जी तरीके से।
वह मैं देख लूंगा, यदि होगा तो दे देना। ऐसा कोई जांच होकर रिपोर्ट आ गई मेरे विभाग में, विभाग में मेरे पास रिपोर्ट है।
मजिस्ट्रेट ने जांच की कमिश्नर के आदेश पे।
नहीं, कोई भी रिपोर्ट यदि हमारे टीसी ऑफिस में आ चुका है, एमडी ऑफिस में आ चुका है, तुरंत कार्रवाई, एक सेकंड नहीं लगेगा फाइल रुकने में।
बता दें कि ये मामला 2010 से 2012 तक चला आ रहा है। फिलहाल कमिश्नर के आदेश पर जांच अधिकारी और एसीएम तृतीय सुरेंद्र सिंह ने कई भ्रष्ट अफसरों पर FIR दर्ज करने तक की संतुति की है, जिसके बाद उम्मीद जताई जा रही है कि अगर रिपोर्ट पर अमल हुआ तो रोडवेज के कई बड़े अफसर कार्रवाई में फंसेंगे। Punjab Kesari टीवी के लिए आगरा से बृजभूषण की रिपोर्ट।